Hey everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और आपको पता है कि पाकिस्तान में रोज़ नए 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 मसाइल आ रहे हैं। आ, कल ही आपने देखा कि मतलब परसों आपने देखा कि किस तरह पाकिस्तान में एक ब्रेकडाउन हुआ और उस ब्रेकडाउन के नतीजे में आ, मतलब समझ अभी तक किसी को नहीं आ रही है, हर बार पूरे पाकिस्तान की लाइट कैसे चली जाती है। मतलब क्या सीरीज़ में कनेक्शन किया हुआ है क्या कि एक लाइट बंद हुई सारी लाइटें बंद। बहरहाल नए नए मसाइल हमारे हैं पड़े और उन मसाइलों के हल के लिए कहते तो हैं, नाम निहाद की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल हम आते हैं आज के वीडियो पे, जिसका टाइटल है कि पाकिस्तानी अवाम आटे को तरस रही है, रोती हुई FIZA KHAN। तो राइट नाउ जो सिचुएशन है, जो कि आपको डिफरेंट meme गेम के थ्रू भी पता लग गई होगी कि पाकिस्तानी अवाम आटा, चीनी, बिजली, गैस, पानी, हर चीज़ को इस वक्त परेशान थी। बहरहाल खैर जी, होता रहता है हमारे मुल्क में। आइए वीडियो देखते हैं जी, शुरू करते हैं। उससे पहले हमारी रिक्वेस्ट है जनाब कि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। 3 2 1 एंड
एक ही बार सारी कुर्बानियां अवाम से ले लें।
हमें खत्म कर दो, हमें नहीं चाहिए आटा, नहीं चाहिए हमें, खत्म कर दो, हमारे ऊपर गाड़ी चला लो।
हम्म यही कंडीशन है।
कितनी कुर्बानियां आपको चाहिए किस्तों में? और अवाम तो दिए चली जा रही कुर्बानी, और अवाम के पास बचा क्या है कुर्बानी देने के अलावा?
जान।
अब ये सूरत हाल है जिसका सबको सामना है।
ये जो फिजा खलीफा चीख रही है ना, ये ऐसे ही नहीं चीख रही, इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है।
हम्म
और सबसे बड़ा कारण ये है कि पाकिस्तान के अंदर आटा नहीं मिल रहा। आटा खरीदने के लिए भगदड़ मची हुई है और इस भगदड़ में एक आदमी टाइम टाइम फीस भी हो चुका है,
आपने सबसे पहले घबराना।
जान से गया बेचारा अपनी।
लेकिन फिर भी इन पाकिस्तानी को चाहिए कश्मीर। ना तो इनको आटा मिल रहा है, ना गैस मिल रहा है, ना तेल मिल रहा है, ना घी मिल रहा है, ना सब्जी मिल रही है, क्योंकि कुछ होगा इनके पास में तो मिलेगा ना।
बिजली भी।
सही बात है।
पाकिस्तान की आवाम का क्या हाल है पहले ये देखते हैं।
ठीक है।
कोई इंसान रोटी खाए बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता।
और न्यूज़।
पाकिस्तानियों के लिए एक दो वक्त की रोटी रह गई है जो खा के गुजारा कर सकते हैं, बाकी ऐशो आराम तो बहुत दूर की बात है। हुकूमत ने इतना दौर ख़राब कर दिया है, इतनी महंगाई में अवाम पिस चुके हैं कि आटा जो है उसकी शॉर्टेज आ चुकी है। मुल्क में फ़ी मन गंदम जो है पाँच हज़ार से तजावज़ कर चुकी है और आटे का जो थैला है वो तकरीबन तेरह सौ का बीस किलो मिल रहा है और सात सौ रुपये का तकरीबन दस किलो का मिल रहा है।
ओ भाई 2000 का है 15 किलो,
पचास थैले फ़ी दुकानदार को आते हैं। उससे पहले लोगों की लाइनें लगी होती हैं, लोगों से आईडी कार्ड वसूल किए जाते हैं और लिस्ट बनाई जाती है।
पता नहीं कहाँ बेच रहे जी।
उसके बाद आटा जो है चंद मिनटों में पचास थैले जो हैं वो गायब हो जाते हैं, क्योंकि लोग लेके निकल जाते हैं, क्योंकि लोगों का रश इतना ज़्यादा है। हम लोगों से बात करते हैं, आप मेरे पीछे देख सकते हैं दुकान में आटा आया था, और लोग लेके जा चुके हैं और कुछ लोग मायूसी का शिकार हैं जो कि सुबह सात बजे से लाइन में लगे हुए थे, उनको आटा नहीं मिला। लोगों से बात करते हैं, दुकानदारों से पूछते हैं कि डेली कितना आटा आता है और कितनी देर में निकल जाता है, इतना बहरान पंजाब में क्यों है। आइए लोगों से बात करते हैं।
ये जो भाई साहब आटे की रेट बता रहे हैं, ये बता रहे हैं सरकारी आटे की रेट, मतलब जो गवर्नमेंट पाकिस्तान की गवर्नमेंट पब्लिक को देती है, और वो इतना कम होता है कि वो आते ही निकल जाता है।
हाँ
और वैसे खुले बाजार में पाकिस्तान में डेढ़ सौ से दो सौ रुपए किलो आटा बिक रहा है। वाह पाकिस्तानियों, क्या अचीवमेंट है तुम्हारी। और सबसे कमाल की बात तो ये मुल्क हमें परमाणु बम की धमकी देता है कि चिड़िया नहीं चेकेगी, घंटियां नहीं बजेगी, और यही फिजा खलीफा, यही फिजा खलीफा भारत को धमकियां देती है। आज रो रही है, चीख रही है। वो गीता में लिखा हुआ ना, कर्मा इज बैक। जो बोओगे पाकिस्तानियों वही काटोगे।
ऐसे नहीं चलेगा।
मगर क्यों?
बल्कि अगर पाकिस्तान ने एटमी हथियार चला दिया तो भारत में कहीं पे घास नहीं उगेगी, ना मंदिरों में घंटियां बजेंगी।
अच्छा। रेडिएशन विंड का नाम लगता है बहन ने सुना नहीं है, डॉक्टर तो बन गई है।
भारत में कहीं पे घास नहीं उगेगी, ना मंदिरों में घंटियां बजेंगी।
कंट्रोल।
हमारा अपना घंटा बजा हुआ है।
भारत में कहीं पे घास नहीं उगेगी, ना मंदिरों में घंटियां बजेंगी।
तो हमारे पास क्या है भाई?
ये दिवाली के लिए
रखा है क्या?
ये शबरात कहते हैं यहाँ वाले, वहाँ से दिवाली की बात आती है। बहरहाल।
हम ऐसे नहीं चलेगा।
जी हमारे साथ अंकल जी मौजूद हैं, ये भी सुबह से आटा के लिए इधर खड़े हैं, इनसे पूछते हैं। सर कितने बजे के यहाँ पे खड़े हुए हैं?
सर आठ बजे के खड़े हैं, लेकिन आटा नहीं मिला। इतने तंग हैं बच्चे रोटी से। मैं
बेचारी गरीब आवाम कहाँ जाए, हुक्मरानों को अभी अयाशी की पड़ी है।
बच्चे भूखे हैं रोटी से?
बच्चे भूखे हैं रोटी से, वो कह रहे हैं पापा दो रोटी ला दे। मैं क्या पुत्र मेरे पास बीस रुपए हैं।
तो आगे आटा नहीं मिला?
नहीं।
ऐसे ही जाओगे वापस?
ऐसे ही जाऊंगा।
शर्म आनी चाहिए हमारे सियासतदानों को। एक बुज़ुर्ग जो हैं वो अपने बच्चों को ये कह के आए हैं कि मैं आटा जो है लेके आऊँगा, बच्चे भूखे हैं, इनके आंसू निकल रहे हैं, इस उम्र में ये रो रहे हैं, बीस रुपये इनकी जेब में है। शर्म आनी चाहिए जो कि ऐवानों में बैठे हुए हैं, मुल्क के लिए कुछ नहीं कर रहे, सिर्फ अपने केसेस माफ़ करवा रहे हैं, कोई पॉलिसी नहीं है गरीबों के लिए।
तो
आटा लेके जाते हैं, इनको ये भी नहीं पता होता कि आटा ख़त्म होना है, नेक्स्ट दफ़ा हमें अगली दफ़ा मिलना है या नहीं मिलना। ये बेचारे घर से उम्मीद लेके निकलते हैं, यहाँ आते आते आटा बिक जाता है, फिर खाली हाथ लौटते हैं, बच्चे इनके हाथ की तरफ देखते हैं, खाली हाथ अब्बा घर आ रहा है। क्या करेंगे अब जाके, कल फिर आएंगे आटा लेने?
हाँ जी।
हुकूमत से कुछ कहना चाहते हैं?
यही कहना चाहते हैं जो हमारी मदद करें, हम गरीब आदमी हैं। हम तो मैंने पाँच साल पाँच महीने हो गए घर बैठा हूँ, नौकरी भी नहीं मिल रही, ये मांग मांग के गुजारा कर रहे हैं।
ये हालात आप लोगों ने कर दिए हैं, आप लोगों को शर्म आनी चाहिए।
क्या ही बोले भैया, इंसानियत की भी रूह कांप जाए लोगों का ये हाल देख के।
हम्म।
और ये तो कुछ भी नहीं है, पाकिस्तान में गैस का क्या हाल है ये भी तो देखिए।
अच्छा, मुझे ये बताएं कि दस किलो का थैला मिलता है, कितने दिन उससे गुजरते हैं?
हाँ जी। तकरीबन छः सात दिन।
छः सात दिन गुजरते हैं, उसके बाद फिर आगे लाइन में लगना पड़ता है।
बिल्कुल जी बिल्कुल।
क्या समझते हैं कि आटा जो है वो आपको सस्ता मिल रहा है या महंगा मिल रहा है?
नहीं, आटा तो हमें सस्ता ही मिल रहा है, लेकिन जो हमें रोज़ ब रोज़ जो आना पड़ता है, वो लाइनों में लगना पड़ता है, वो बहुत बड़ी जलालत है।
इन शॉर्ट जलालत।
सुबह किसी वक्त सुबह छः सात बजे भी आना पड़ता है, उसके बाद नौ दस बजे गाड़ी आती है, उसमें पचास आटे होते हैं, वो जो पहले आ जाते हैं पचास लोग उनको मिल जाता है बकाया हम लोग ऐसे ही कभी किधर कभी किधर फेरे लगाते रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद हमें मायूसी का सामना करना पड़ता है, इसके बाद हम वापस लौट जाते हैं।
जब आप ऐसे वापस जाते हो, घर में आटा नहीं होता, गुजारा कैसे करते हो फिर?
ओ कैसे करना है, वो कब कभी किसी से मांगना पड़ता है, कभी किसी से मांगना पड़ता है।
हम्म
आटे वाली चक्कियों पे जाना पड़ता है तो वो एक कम से कम एक सौ तीस चालीस रुपये किलो फ़ी बताते हैं।
हम्म
वो आप लोगों को पता ही है कि आम आदमी की तनख्वाह मजदूरी कितनी है, छः सात सौ में क्या बनेगा आपका।
हम्म।
इनकी आवाम की इतनी बद से बदतर हालात हो रहे हैं, लेकिन इन पाकिस्तानियों को अभी भी भारत से जंग लड़नी है। अभी भी इनके थोड़े दिनों पहले एक मंत्री ने परमाणु बम की धमकी दी है भारत को उड़ाने की।
हम्म। फतूर फतूर अकल में।
अबे भूखे नंगो कंगलो, पहले अपने घर को तो संभाल लो, फिर भारत को धमकी देना उड़ाने की। तुम्हारे परमाणु बम पे तो टीटीपी कब्जा करने वाला है, वैसे भी दे लो थोड़े दिन और धमकी, खत्म हो गए हो, कुछ नहीं है तुम्हारे पास में। पाकिस्तान के बद से बदतर होते हालात को देखते हुए मैं ये बोल सकता हूँ कि पाकिस्तान श्रीलंका बन चुका है, बस डिक्लेयर होना बाकी है। और आप लोगों को क्या विचार है पाकिस्तान के ऊपर, तो आप जरूर से कमेंट करके मुझे बताइए।
हम्म।
जब से मैंने।
ओके, वीडियो एंड हो चुके हैं, हम फटाफट अपनी बात करते हैं। देखें, इस वक्त जो इलीट क्लास है उनके लिए तो समझ लें मज़े हैं, उन्हें कोई टेंशन ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके पास हर तरह की फैसिलिटीज़ मौजूद हैं। जो बेचारे middle class, upper middle class, lower middle class या फिर जो बिल्कुल ही कहते हैं ना इन गुर्बत की लकीर से नीचे, वो बेचारे पिस के रह गए हैं। अब जो तनख्वाहदार होता है उसकी एक लिमिटेड अमाउंट होती है, उन्होंने अपने खर्चे कम, सबसे बड़ी स्कीम यही होती है खर्चे कम कर लिए जाएं। लेकिन भाई गैस है नहीं, एलपीजी डलवाओ, एलपीजी का रेट टू फिफ्टी रुपीज़ हुआ पड़ा है पर, कह लें कि पर केजी, यहाँ के केजी के हिसाब से देते हैं यहाँ पे, आ, तो ये ये हिसाब हुआ है। और आटा, आटे की शॉर्टेज कोई नहीं है, आटा मिल रहा है। अब दो तरीके हैं, अगर आपकी इनकम अच्छी है आप किसी भी अच्छे स्टोर पे जाएं, जितना आटा चाहिए ले लें, लेकिन वो आपको पंद्रह के जी का जो एक कनिस्टर कह लें वो है, वो पैकेट जो है वो पंद्रह के जी वाला वो तकरीबन दो हज़ार के, और पाँच के जी वाला है तकरीबन छः सौ पचपन, इसी तरह हिसाब किताब है।
तो अब ये जो मज़दूर है, जो कि रोड पे डेली वेजेस पर्सन है, डेली मज़दूरी करके आता है, उसे आठ सौ, नौ सौ, मैक्सिमम हज़ार, बारह सौ अगर मिलती है तो भाई वो घर वालों को रोटी खिलाएगा, हुकूमत के बिल भरेगा, सेहत पे खर्चा करेगा, दवाइयाँ लेगा, करेगा क्या वो? तो ये ये हमारे हुक्मरान समझते ही नहीं है। और मैं समझता हूँ सबसे बड़ा फॉल्ट जो है इसमें हमारी आवाम का है। आप हर बार ही आ, कर लेते हैं जी एक्सपेरिमेंट। फॉर एग्ज़ाम्पल ख़ान साहब ने चार साल में जो किया है वो वो कभी ठीक नहीं हो सकता। और जो पैंतीस साल में सिविलियन गवर्नमेंट्स और पिछले पैंतीस साल में जो मार्शल लॉज ने किए, वो अब कह लें कि वो गंद इकट्ठा हो गया और पक्का हो गया, वो अब हिलेगा ही नहीं। आपको पूरा सिस्टम जो है वो दोबारा से बनाना पड़ेगा, खड़ा करना पड़ेगा, आपको नया कोई सिस्टम लाना पड़ेगा और आवाम को भी समझना पड़ेगा अब कि हमने किसे वोट देना है, बिरादरी वाले को या काम करने वाले को। ये आप अब नोट कर लें। हर बार आप धोखे में आ जाते हैं, हर दफ़ा फिर आपकी मारी जाती है और आप मरवाई जा रही हैं। क्या बोलें अब यार, समझते तो हैं नहीं। यहाँ पे जो है ना, ज़ात पात की, मसलक की बुनियाद पे, मस्जिद की बुनियाद पे, मदरसे की बुनियाद पे, पसंद नापसंद की बुनियाद पे वोट दिए जाते हैं, ना कि इस बेस पे कि काम किसने करने हैं। फिर हम हम कंप्लेन भी नहीं कर सकते ना, ये सब गंद हमने इकट्ठा किया हुआ है। पाकिस्तान में इतना पोटेंशियल है जी बायोगैस का, सॉलिड वेस्ट के थ्रू गैस बना सकते हैं आप, सॉलिड वेस्ट के थ्रू आप जो है ना हीटिंग सिस्टम्स बना सकते हैं, सॉलिड वेस्ट के थ्रू आप जो है वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। नहीं करते हम, क्यों करें हम? कचरा तो हम फैलाते हैं, उस कचरे का इस्तेमाल नहीं करते। फिर हम हर तीसरा बंदा बाइक पे सफ़र करता है, बल्कि हर बंदा ही बाइक पे सफ़र करना है, ईंधन उड़ाते हैं हम, एसी, हीटर्स, ये सब हमने इस्तेमाल करने हैं। तो फिर हम हम जब अपनी ज़रूरतों को अपनी इनकम के हिसाब से नहीं करेंगे तो हम इसी तरह फंसते जाएंगे। और इसका अफेक्ट सिर्फ उन पे नहीं होता जिनके पास बहुत पैसा है, इसका अफेक्ट सारा आता है उन लोगों पे जिनके पास पैसा नहीं है। इसीलिए हम देख रहे हैं कि गरीब गरीब होता जा रहा है, अमीर अमीर होता जा रहा है। तो आपके सामने ही है, अब क्या बोलें, अब वीडियो बड़ी वो थी सेंसिटिव। बहरहाल ऊपर वाला सबकी हालत पे रहम फरमाए, इसी दुआ के साथ एंड करती हैं। आप कमेंट सेक्शन में अगर कुछ कहना चाहें कह सकते हैं। सी you guys.